Hello guys, welcome to our channel. तो आज के लैब है हमारी ये लैब को करते हैं जल्दी स्टार्ट। सबसे पहले क्रेडेंशियल करते हैं लॉगिन, पासवर्ड कॉपी करना, कंसोल पे आना, डैशबोर्ड पे आप लोग आ चुके होंगे। सिंपली क्लाउड शेल को एक्टिवेट कर लेना। जब तक एक्टिवेट हो आप लोगों को ये रेपो दिख रही होगी। इस रेपो का लिंक जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, चेकआउट कर लेना। सिंपली इस कमांड को करना कॉपी, यहाँ पे वापस आना, इसको कंटिन्यू कर लेना। इसको पहले स्टार्ट होने देते हैं। तो स्टार्ट हो चुका है। आप लोग को सिंपली इसको पेस्ट कर देना है। पहले आप लोगों को बकेट नेम चाहिए, बकेट नेम के लिए प्रोजेक्ट आईडी को करेंगे कॉपी, यहाँ कर देंगे इसको पेस्ट, इसको कर देंगे एंटर। वापस से आएंगे, सेकंड कमांड को करेंगे कॉपी, यहाँ पे आएंगे इसको पेस्ट कर देंगे। डेटा सेट नेम चाहिए तो डेटा सेट नेम आप लोगों को कहाँ मिलेगा, आप लोग को सिंपली आना टास्क वन पे। टास्क वन पे आप लोग जैसे ही आ जाएंगे, देन आपको डेटा सेट नेम चाहिए तो डेटा सेट नेम आप लोगों का ये रहा। सिंपली आपको करना है इसको कॉपी, यहाँ पे वापस आना है डैशबोर्ड पे, यहाँ इसको कर देना है पेस्ट और इसको कर देना है एंटर। इसको एंटर करने के बाद आप लोग वापस आ जाएंगे। थर्ड करेंगे टेबल नेम, यहाँ आते हैं, इसको पेस्ट करते हैं। टेबल नेम के लिए आप लोगों को क्या करना है, टेबल नेम पे आना है। टेबल नेम आप लोगों को चाहिए टेबल कॉल्ड ये, ठीक है। तो टेबल को करते हैं जल्दी से कॉपी, यहाँ पे आते हैं, फिर यहाँ इसको करते हैं पेस्ट, इसको करते हैं एंटर। वापस से यहाँ पर आते हैं, टेबल नेम हो गया, टॉपिक नेम चाहिए, इसको कॉपी करते हैं, यहाँ पेस्ट करते हैं, कॉपी कर लिया हमने। अब टॉपिक नेम चाहिए तो टॉपिक नेम आप लोगों का ये रहा, यहाँ आना, सिंपली इसको पेस्ट कर देना और इसको कर देना एंटर। देन वापस यहाँ पे आना, अब इस कमांड को करना जल्दी से कॉपी, यहाँ पे आना, इसको पेस्ट करना, इसको कर देना एंटर। अगर कुछ आता है तो इसको कर लेंगे ऑथोराइज, कमांड को रन होने देते हैं। टास्क वन टू थ्री आप लोगों का इसी के साथ हो जाएगा। आप लोग को सिंपली यहाँ सर्च बॉक्स पे सर्च करना है डेटा फ्लो एपीआई, आप लोग मार्केट प्लेस में इसको कर लेंगे जल्दी से सर्च। यहाँ पे आने के बाद इसको सिंपली एनेबल अगर हो तो उसको डिसेबल करना, फिर से एनेबल करना। तो ये अभी हमारा एनेबल है, इसको सिंपली मैनेज पे करते हैं क्लिक। इसको पहले करेंगे डिसेबल, इसको कर लेते हैं जल्दी से डिसेबल, तो ये डिसेबल हो जाएगा। वापस से इसको जल्दी से कर लेंगे एनेबल, तो एपीआई एनेबल हो चुकी है। अब इसको कर देते हैं जल्दी से कट। अब यहाँ पे आप लोग सिंपली सर्च करेंगे जॉब्स, जॉब्स आप लोग को सर्च करना है। यहाँ पे आएंगे डेटा फ्लो के जॉब्स में, आप लोग को सिंपली क्लिक करना है क्रिएट जॉब फ्रॉम टेम्पलेट। अब आप लोग को जॉब नेम चाहिए, यहाँ पे आएंगे आप लोग टास्क नंबर फोर में। टास्क नंबर फोर से पहले करेंगे इसको कॉपी, यहाँ पे आएंगे, देन आपको यहाँ पे नेम पे कर देना है इसको पेस्ट। नेम पेस्ट करने के बाद आप लोग कर लेना जोन सिलेक्ट। जोन आप लोगों का क्या है, मेरा कुछ और है, आपका कुछ और हो सकता है। यूएस ईस्ट फोर है तो यहाँ से जल्दी से इसको कर लेता हूँ change, US east four. Then आप लोगों को टेम्पलेट चाहिए तो टेम्पलेट आप लोगों को कहाँ मिलेगा, आप लोगों को सिंपली आना है डेटा फ्लो टेम्पलेट के लिए आप लोग सिंपली इसको करेंगे कॉपी, यहाँ आएंगे, देन फिल्टर में आप लोग इसको कर देंगे पेस्ट। जैसे इसको पेस्ट कर देंगे इसको कर लेंगे सिलेक्ट। अब जो है पैरामीटर और भी लोड होंगे तो उनको पहले लोड होने देते हैं, आप लोग थोड़ा सा वेट करेंगे। इनपुट यहाँ पे आप लोग करना है पैरामीटर में टॉपिक नेम आएगा, आपको इस पर क्लिक करना है, देन आईडी सेलेक्ट कर लेनी है। अब आप लोगों को यहाँ ब्राउज फाइल करनी है तो यहाँ से आप लोग BigQuery टेबल नेम है, इसको करेंगे कॉपी, यहाँ पे आएंगे ब्राउज कर लेंगे पहले इसको। अब आप लोगों को सिंपली यहाँ सर्च बॉक्स पे आना है, तो यहाँ पे आप लोगों को ये दिख रहा होगा डेटा सेट नेम एक बार मैच कर लेते हैं टेम्परेचर फोर सिक्स फाइव ठीक है। तो आप लोग इसको सिंपली करना है रेडियो बटन को कर लेना है सिलेक्ट और इसको कर लेना है सिलेक्ट। इसको करने के बाद आप लोग यहाँ ब्राउज पे आएंगे, देन आपको अपना बकेट सेलेक्ट कर लेना है, सिलेक्ट पे क्लिक कर देना है। अभी यहाँ पे जो आप लोग देख सकते हैं एरर आ रहा है, क्यों आ रहा है। अब आपको एक फॉरवर्ड स्लैश और यहाँ पे लिखना है टेम्प, टेम्प लिखने के बाद ग्रीन टिक आ जाएगा। सिंपली यहाँ पे नीचे आना है और, और आपको कर देना है simply run job. Wait for a couple of second, then इसके बाद जो है रन होना स्टार्ट हो जाएगा। तो आप लोग देख सकते हैं ओवरव्यू पे फिर से आप लोगों का जो है डेटा फ्लो जो है रनिंग स्टेट में आ चुका है। अब नेक्स्ट करते हैं, जब तक हमारा टास्क पूरा हो रहा है टास्क फाइव अब कर लेते हैं हम लोग। टास्क फाइव के लिए आप लोग सिंपली पहले इसको कर लेंगे कॉपी। कॉपी करने के बाद यहाँ पे आप लोग आएंगे और यहाँ पे आप लोग सिंपली इसको कर देंगे कट। यहाँ पे आप लोग को सर्च करना है पबशप। पबशप आने के बाद आप लोग को यहाँ पे आ जाना है, पबशप पे क्लिक कर देना है, पबशप जल्दी से लोड हो जाएगा। अब आप लोग को टॉपिक नेम पे कर लेना है क्लिक, थोड़ा सा स्क्रॉल आप लोग नीचे करेंगे, मैसेज पे आप लोग क्लिक करेंगे, देन यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं पब्लिश मैसेज जो आप लोगों ने कॉपी किया था सिंपली उसको यहाँ पेस्ट कर देंगे और इसको कर देंगे पब्लिश। अब आप लोगों को सिंपली क्या करना है, वो हमारा पब्लिश हो चुका है। यहाँ पे सिंपली आप लोग को BigQuery सर्च करना है। BigQuery आप लोग यहाँ देख सकते हैं आ रहा है, तो आपको ओपन कर लेना है। इसको ओपन करने के बाद आपको आईडी सिलेक्ट कर लेनी है, इस पर पिन कर देना है। देन आप लोग देख सकते हैं आपका ये टॉपिक नेम। सिंपली अब आपको क्या करना है, अनटाइटल प्रोजेक्ट पे आना है, देन यहाँ पे आना है, आपको एक क्वेरी लिखनी है, मैं बताता हूँ। आप लोगों को सिंपली लिखना है सिलेक्ट स्टार फ्रॉम, देन आप लोग यहाँ पे अपना लिखेंगे टॉपिक का नेम। जैसे आप लोग यहाँ पे टॉपिक का नेम लिखेंगे देन आप लोग देख सकते हैं आपको मिल चुका है, तो आप लोग इसे ओपन कर लेंगे। तो ये आपका ये हो चुका है। अब यहाँ पे जो ग्रीन टिक आ चुका है तो आप लोग इसको सिंपली कर देंगे रन। तो अगर आपका डेटा लोड होता है तो ठीक है, नहीं होता है आप लोग दोबारा से रिटर्न कर लेना। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे डेटा आ रहा है सेवेंटी थ्री पॉइंट फोर एफ। तो आप लोग यहाँ भी देख सकते हैं इस तरीके का आ चुका है। देन आप लोग जल्दी से आप लोग देख सकते हैं आपको चेक में प्रोग्रेस करा लेना है। आपको मिल चुके हैं पूरे के पूरे हंड्रेड पॉइंट। इसी के साथ लैब को करते हैं एंड फिर से मिलेंगे नेक्स्ट लैब में, तब तक के लिए बाय बाय।